नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में बीपीएससी बहाल शिक्षक की नौकरी पर अब आफत आ सकती है। सारे शिक्षकों की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं उनसठ शिक्षकों की। दरअसल बिहार में बीपीएससी आयोग की तरफ से शिक्षक बहाली की परीक्षा ली गई, इसके रिजल्ट जारी कर दिए गए, नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दे दिया गया, स्कूल आवंटन करा दिया गया। अब इस बीच खबर आ रही है कि इस बहाली में उनसठ ऐसे शिक्षक हैं जिनकी नौकरी जो है वो जा सकती है। क्या है पूरा मामला, हम आपको बताते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती परीक्षा में हर कदम कदम फूक फूक कर रख रहा था। आयोग की कोशिश थी कि परीक्षा बिना किसी विवाद और आरोप से संपन्न हो जाए। परीक्षा हुई, रिजल्ट निकले, किसी इक्कीस नवंबर तक तमाम शिक्षकों के योगदान भी कर लेना है। इस बीच आयोग को पता चलता है कि उनसठ अभ्यर्थी द्वारा आवेदन के दौरान गलत जानकारी दी गई है, वे परीक्षा पास कर चुके हैं। इसका खुलासा तब हुआ जब आयोग ने अभ्यर्थियों के कागजातों की जांच के लिए शिक्षा विभाग को भेजा। विभाग के आयोग की रिपोर्ट में उनसठ अभ्यर्थी के द्वारा विज्ञापन की शर्तों को पूरा नहीं किया जा रहा है, यानी कि वे शिक्षक बनने के अपात्र हैं। आयोग ने इन उनसठ शिक्षकों की सूची अपने आधिकारिक वेबसाइट पर डाल दी। आयोग का सीधा आरोप है कि इन उनसठ शिक्षकों द्वारा आवेदन पत्र में घोषणा के साथ गलत बयानबाजी और फर्जी सूचना दी गई थी। इतना ही नहीं, आयोग का कहना है कि प्राप्त प्रमाण पत्र नहीं रहने के बावजूद उन अभ्यर्थियों को जानबूझकर गलत जानकारी दी गई, साक्ष्य को छुपाया गया, गलत सूचना के आधार पर सरकारी नौकरी हासिल करने की कुचेष्टा की गई। आयोग का मानना है कि इन अभ्यर्थियों ने अपराध किया है, जिसके लिए सीधे सीधे ये दोषी हैं। धोखाधड़ी का खुलासा होने के बाद आयोग ने उनसठ शिक्षकों से आरोप को लेकर स्पष्टीकरण पूछा है। जवाब तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक मांगा है। आयोग ने अपने वेबसाइट पर उन अभ्यर्थियों से जवाब मांगा है और पूछा है कि इस कृत्य के लिए क्यों नहीं अगले पांच वर्षों तक के शिक्षा परीक्षाओं पर उनके बैन कर दिए जाएं। चेतावनी दी गई है कि तीस तक कोई जवाब नहीं मिलने पर संबंधित शिक्षकों के खिलाफ निर्णय ले लिया जाएगा। दरअसल शिक्षकों द्वारा आवेदन के साथ ही एक नहीं बल्कि कई गलतियां सूचना दी गई हैं, तथ्यों को छुपाया गया है। इसी कारण आयोग गंभीर है। इन शिक्षकों की नौकरी दांव पर लगी है, यानी हाथ में आई नौकरी जाना तय है। कुछ अभ्यर्थियों ने आवेदन के साथ कागजात संलग्न नहीं किए हैं अथवा वो संबंधित परीक्षा पास नहीं है, जिसके आधार पर बीपीएससी की शिक्षक परीक्षा में शामिल होना था। यानी कुछ अभ्यर्थियों को एसटीईटी पेपर प्रथम कागजात की उपलब्ध नहीं है। कुछ के आवेदन के साथ बीटीईटी 2011 में पास प्रमाण पत्र संलग्न नहीं है। भागलपुर में एक अभ्यर्थी का म्यूजिक से एमए और एसटीटी के कागजात नहीं है। इतना ही नहीं, अभ्यर्थी डीएलएड भी पास नहीं है। एक तरफ जहां बीपीएससी आयोग हर एक प्रयास कर रही थी ताकि ये परीक्षा बेहद अच्छे तरीके से हो, धांधली ना हो, किसी प्रकार की कोई गलती ना हो, ताकि जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो जो एग्जाम देने आए हैं उनके रिजल्ट में कोई गड़बड़ी ना हो। लेकिन अब जो खबर निकल कर सामने आ रही है उसमें उनसठ ऐसे शिक्षक हैं जिनके कागजात सही नहीं हैं और ऐसे शिक्षकों पर अब आयोग कड़ा एक्शन लेने वाला है। आने वाले दिनों पर हम आपको बताएंगे कि इन शिक्षकों का क्या हाल हुआ। फिलहाल तो यही खबर निकलकर सामने आ रही है कि इनकी नौकरी जाना तय है, लेकिन फिर भी आयोग इनसे सवाल की है। साथ ही साथ अगर ये जवाब देते हैं तो फिर आयोग इन पर क्या कुछ एक्शन लेगा ये भी हम आपको बताएंगे। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही।